नमस्कार दोस्तों, आज के मार्केट सेंटीमेंट वीडियो में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आगे बढ़ने से पहले मैं आपसे अनुरोध करूंगा कि आपकी स्क्रीन पे जो पॉइंट्स हैं उनको एक बार पढ़ लीजिए। मेरा कोई भी व्हाट्सएप ग्रुप या टेलीग्राम चैनल नहीं है और फेक कमेंट से आप कृपया करके सावधान रहिए। तो दोस्तों, जैसा कि हमने कल के मार्केट सेंटीमेंट वीडियो में चर्चा की थी, वहाँ पे हमारा अंडरग्राउंड मनी फ्लो पॉजिटिव था। मार्केट ने बेसिकली उसको फॉलो किया और मार्केट का जो ट्रेंड है, जिसकी चर्चा हमने कल के वीडियो में की थी कि मार्केट जो है वो यू टर्न बहुत फास्ट ले रही है और यहाँ पे मार्केट बहुत ज़्यादा फ्लिप फ्लॉप कर रही है। तो बेसिकली इस फ्लिप फ्लॉप का कारण जो है वो Budget की जो Volatility है, कल Budget पेश होने वाला है तो शायद उस वजह से यहाँ पे बहुत ज़्यादा जो है मार्केट में Volatility देखने को मिल रही है, जो कि छोटे प्लेयर्स के लिए काफ़ी ज़्यादा नुकसानदायक है। तो दोस्तों, यहाँ पे मार्केट जो है उसका जो अंडरग्राउंड मनी फ्लो था पॉजिटिव था, मार्केट ऊपर की तरफ गई, लेकिन यहाँ पे जब मार्केट 21,600 के आसपास थी, वहाँ पे एक जो है आपका मनी फ्लो यहाँ पे नेगेटिव हुआ। उसके पीछे का कारण ये था कि जो बड़े प्लेयर्स हैं उनकी जो पोजीशन है, जो एफ आई आईज की एवरेज थी पोजीशंस की, जो है फ्यूचर्स के अंदर बयासी हज़ार जो बड़ी पोजीशंस थी वो इक्कीस हज़ार छः सौ अठहत्तर के आसपास थी। तो बेसिकली यहाँ पे इक्कीस हज़ार छः सौ के कॉल साइड के ऊपर ज़बरदस्त कॉल राइटिंग कर रखी थी प्रोटेक्ट करने के लिए। तो ये जो ऑप्शंस का मनी फ्लो नेगेटिव था वहाँ पे उसको इक्कीस छः सौ के लेवल को प्रोटेक्ट करने की कोशिश की जा रही थी। लेकिन दोस्तों, जब मार्केट इक्कीस छः सौ पे थोड़ी देर यहाँ कंसोलिडेट हुई तो वहाँ पे एक ज़बरदस्त कैश बाइंग की गई। अगर आप अपना एनालिसिस खुद करते हैं तो आपको मालूम होगा यहाँ पे जो मैक्सिमम बाइंग की गई कैश के अंदर, ये इक्कीस छः सौ जब मार्केट ने टच किया उसके बाद की गई। यहाँ पे जो एफ आई आईज यहाँ पे बाय कर रहे हैं सोलह सौ साठ करोड़ की, ये सिंगापुर एफ आई आईज हैं, डी आई आईज पच्चीस सौ करोड़, तो लगभग यहाँ पे इकतालीस बयालीस सौ करोड़ के आसपास की एक ज़बरदस्त कैश बाइंग की गई। तो बेसिकली मार्केट में जो डी आई आईज और सिंगापुर एफ आई आईज का प्लान है कि जो एफ आई आईज की शॉर्ट पोजीशंस हैं, जो कि इस समय लगभग जो है एक लाख पचास हज़ार के आसपास हैं, इन पोजीशंस का स्टॉप लॉस हिट कराया जाए, जिससे मार्केट में एक शॉर्ट कवरिंग आए। तो जब यहाँ पे हमारा एल एस रेशो, जिस वीडियो में हमने चर्चा की थी कि एल एस रेशो पॉइंट थ्री से नीचे चला गया, उस वीडियो में मैंने आपको ये भी कहा था कि मैं वहाँ पे ये कहने की कोशिश नहीं कर रहा कि मार्केट नीचे जाएगी, क्योंकि पास्ट में दो तीन बार ऐसा हो चुका है कि यहाँ पे एफ आई आईज जब शॉर्ट पोजीशंस बनाते हैं, एल एस रेशो पॉइंट थ्री से कम होता है, उनका स्टॉप लॉस हिट करा दिया जाता है।
तो ऐसा कई बार हुआ, जब हिंडनबर्ग रिपोर्ट आई थी तब भी ऐसा हुआ, उसके बाद एक बार फिर हुआ पिछले साल। अब यहाँ पे लगभग तीसरी बार भी हमें ऐसा ही कुछ शायद होता हुआ दिखाई दे रहा है। तो यहाँ पे जो एफ I I's हैं उनकी पोजीशंस लॉस में चली गई हैं, शॉर्ट पोजीशंस, और यहाँ पे सिंगापुर एफ I I's को कॉन्फिडेंस गेन हो रहा है कि मार्केट यहाँ से ऊपर जाएगी। उन्होंने लगभग अट्ठारह हज़ार के आसपास लॉन्ग पोजीशंस बनाई जो कि इस समय प्रॉफिट में है। इक्विटी कैश की अगर हम बात करें तो उसका मनी फ्लो पॉजिटिव था, लेकिन छोटे प्लेयर्स यहाँ पे बाय कर रहे हैं। मार्केट को ईओडी बेसिस पे कैश यहाँ पे कंट्रोल कर रहा था और जैसा कि हमने देखा कि यहाँ पे लगभग बयालीस सौ करोड़ के आसपास की बाइंग की गई। सभी हैवीवेट स्टॉक्स मार्केट को ऊपर ले जाने में आज कामयाब हुए, Reliance, H D F C bank, I C I C I bank, और नीचे ले जाने वाले स्टॉक्स में एज सच कोई हैवीवेट स्टॉक हमें दिखाई नहीं दिया। तो यहाँ पे एक कोशिश की जा रही है कि मार्केट का दोबारा से एक ऑल टाइम हाई हिट कराया जा सके। मे भी हो सकता है ये Budget यूफोरिया हो, वो तो हमें कल ही पता लगेगा, उसके बारे में हम कुछ ज़्यादा कह नहीं सकते। तो इस समय ऑप्शंस का मनी फ्लो भी पॉजिटिव है, फ्यूचर्स का मनी फ्लो पॉजिटिव हो गया, शॉर्ट कवरिंग हमें देखने को मिली, यहाँ पे लॉन्ग पोजीशंस भी बनी, शॉर्ट कवरिंग यहाँ पे जो प्रॉप डेस्क, इसके अलावा जो डी I I's ने फ्यूचर्स में शॉर्ट पोजीशंस बनाई थी, क्लाइंट्स की कुछ पोजीशंस थी, जो ये लॉन्ग अनवाइंडिंग हुई थी बेसिकली ये ओपन होते ही हुई थी जिस समय मार्केट नीचे की तरफ गई थी। तो हमें टाइमिंग देखनी बहुत ज़्यादा टाइमिंग देखने की बहुत ज़्यादा आवश्यकता है। तो यही अपडेट्स मैंने आज शेयर किए थे। यहाँ पे जब इक्कीस छः सौ के आसपास मार्केट थी वहाँ पे हमारा ऑप्शंस का जो मनी फ्लो और फ्यूचर्स का मनी फ्लो नेगेटिव हो गया था, लेकिन अनफॉर्चुनेटली वहाँ से मार्केट कैश बाइंग की सहायता से ऊपर की तरफ चली गई। तो इस समय मार्केट में बहुत ज़्यादा Volatility है, तो हमें यहाँ पे थोड़ा सा सावधान होने की आवश्यकता है। फ्यूचर्स की अगर हम बात करें, कोई ओपन इंटरेस्ट में मेजर एक्टिविटी देखने को नहीं मिली। तो यहाँ पे अगर हम समरी के तौर पे देखें तो कैश का मनी फ्लो पॉजिटिव, लेकिन छोटे प्लेयर्स की वजह से ऑप्शंस का मनी फ्लो पॉजिटिव, फ्यूचर्स का money flow neutral with positive bias. F I S की बात करें तो एक दिन में जो है जज्बात, वक्त सब कुछ बदल गया। कल इनका ओपिनियन काफ़ी ज़्यादा नेगेटिव था, लेकिन आज जो हमें देखने को मिला कैश के अंदर बाइंग की गई, ऑप्शंस का मनी फ्लो पॉजिटिव है, फ्यूचर्स में लॉन्ग पोजीशंस बनाई गई, शॉर्ट पोजीशंस जो हैं वो लॉस में चली गई। तो एफ I I का ओपिनियन भी इस समय न्यूट्रल विद पॉजिटिव बायस होता हुआ दिखाई दे रहा है। मैंने यहाँ पे न्यूट्रल विद पॉजिटिव बायस इसलिए बोला है क्योंकि उन्होंने अभी तक अपनी शॉर्ट पोजीशंस क्लोज नहीं करी। एक और ख़ास बात, एफ I I का स्टॉप लॉस हम पास्ट में काफ़ी बार देख चुके हैं कि इनका स्टॉप लॉस लगभग 400 पॉइंट्स के आसपास का होता है। तो इक्कीस छः सौ अठहत्तर जो है तो इनका स्टॉप लॉस कुछ बाईस हज़ार सत्तर के आसपास होना चाहिए, 400 पॉइंट। तो इनका अभी स्टॉप लॉस हिट नहीं हुआ। शॉर्ट पोजीशंस होल्ड कर रहे हैं सारी की सारी एक लाख इक्यावन हज़ार। तो ये देखना इंटरेस्टिंग होगा कि ये शॉर्ट पोजीशंस क्लोज करते हैं या मार्केट को नीचे लेके जाते हैं, तो वो हमें अंडरग्राउंड मनी फ्लो जो है सजेस्ट कर देगा। और अंडरग्राउंड मनी फ्लो मैंने इस वीडियो में एक स्क्रीनशॉट की सहायता से आपके साथ शेयर कर दिया है, लेकिन मैं आपको फिर सावधान सचेत करना चाहूँगा, कल Budget का दिन है और Budget के दिन बहुत ज़्यादा Volatility होती है। Market bi directional super fast moves दिखाती है, जहाँ पे आपका स्टॉप लॉस आसानी से एक कैंडल क्या एक दो मिनट के अंदर हिट हो जाता है। तो इसलिए यहाँ पे थोड़ी सी सावधानी बरतें। और इसके अलावा आज पेटीएम में एक बैड न्यूज़ आई है, तो ये भी कल इंटरेस्टिंग होगा देखना कि पेटीएम का स्टॉक कैसे बिहेव करता है। तो दोस्तों इस वीडियो का एक डिस्क्लेमर भी है जो कि आपको अपनी स्क्रीन पे दिख रहा होगा। वीडियो मैंने सिर्फ एक Educational, Learning और इन्फॉर्मेशन के पॉइंट ऑफ व्यू से बनाया था। यहाँ पे मेरी आपको कोई सजेशन, सलाह या राय नहीं है कि आप किसी भी स्टॉक के इंडेक्स में बाय, सेल या होल्ड की पोजीशन बनाएं। किसी भी निवेश या ट्रेड से पहले अपने फाइनेंशियल प्लानर या इन्वेस्टमेंट एडवाइजर की सलाह ज़रूर ले लें। केवल उन्हीं की सलाह के ऊपर किसी तरह के निवेश या ट्रेड का निर्णय लें। जो भी जानकारी मैंने आज की इस वीडियो में दिया है सभी डेटा पॉइंट्स पे आधारित है, सभी डेटा पॉइंट्स पब्लिक डोमेन में अवेलेबल हैं, जिनको आप खुद जाके क्रॉस चेक क्रॉस वेरीफाई कर सकते हैं। मेरे द्वारा दी गई जानकारी हंड्रेड परसेंट गलत साबित हो सकती है, इसलिए मेरी दी गई किसी भी जानकारी के ऊपर किसी भी तरह का कोई भी निवेश या ट्रेड का निर्णय ना ले। तो दोस्तों आज का मार्केट सेंटीमेंट वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। फिर मिलेंगे कल मार्केट सेंटीमेंट के नए वीडियो में नई जानकारी के साथ, एक नई सीख के साथ, एक नई Learning के साथ। तब तक आप अपना ध्यान रखें।